आज हम अपने बुक की एक्सरसाइज 1.7 को सोल करेंगे इस एक्सरसाइज को सोल करने से पहले हम कुछ बेसिक रूल को समझेंगे उसके बाद इस एक्सरसाइज के क्योस्टन्स को डिस्कस करेंगे तो बेसिक रूल के स्टेंग सबसे पहले आपको यह नाम याद रखना है बोर्ड मास ठीक है अब यह बोर्ड मास क्या होता है पहले हम इसको समझते बी का मिनिंग होता है यहाँ ब्रेकेट ओकेश्टर बी का मिनिंग क्या हुआ ब्रेकेट अब ब्रेकेट भी स्टुडेंट्स चार टाइप के होता है ठीक है नमर फैस्ट लाइन ब्रेकेट या फिर इसको बार भी बोलते है या फिर विल कूलम ठीक है यानि कि आपको ऐसे एक लाइन मिलेगी सबसे पहले आप उसको सोल करेंगे उसके बार आप सोल करेंगे इस्मोल ब्रेकेट को ठीक है और इस्मोल ब्रेकेट को रिपर्जिन करते है ऐसे ठीक है नमर फैर ब्रेकेट क्या है करली ब्रेकेट करली ब्रेकेट को हम कैसे रिपर जिल करेंगे यानि कि पहले लाइन ब्रेकेट को सोल करेंगे फिर स्मोल ब्रेकेट को फिर करली ब्रेकेट को और लास्ट जो आपका ब्रेकेट आपर है उसको हम बोलते हैं बिग ब्रेकेट या फिर स्क्वेर ब्रेकेट ठीक है और कई बुकों में इसको rectangular bracket भी बोलते हैं और इसको ऐसे रिपर्जेंट किया रहते हैं ठीक है तो सबसे पहले तो आपको ये solve करता है अब O का meaning होता है यहाँ ओफ ठीक है सुट ओ का meaning क्या हो गया यहाँ ओफ और D का meaning यहाँ हो गया student divide या फिर division यानिकि उसके बाद आपको division करना है फिर उसके बाद M का meaning हो गया multiplication multiplication और उसके बाद आपको solve करना है A का meaning हो गया addition ठीक है और S का meaning हो गया यहाँ subtraction ठीक है इस order में हमें question को solve करना है तो इसको आप load करें और अब हम सुरू करते हैं exercise 1.7 तो इसका first question लेते हैं गाईस first question है 102 plus 13 into 8 plus 125 divided by 5 into 10 तो आपको एक नाम याद रखना है यहाँ board marks ठीक है तो board marks के rule के according सबसे पहले हम किसको simplify करेंगे ब्रेकेट इसमें नहीं है divide है ठीक है ना तो divide को solve करेंगे पहले one hundred two plus 13 into 8 plus one hundred twenty five divide को solve करने का मतलब divide का sign हटेगा यहाँ किसका देगा multiply का और यह आपका बन जाएगा one by five into ten understood अब यह देखो five से कट गया twenty five ten ठीक है so one hundred two plus thirteen into eight plus twenty five into ten अब दो पहले divide को solve किया अब उसके बाद हम क्या करेंगे M, M का meaning होता है multiply अब हम multiply करेंगे तो one hundred two plus thirteen eight जै क्या हो गया one hundred four plus twenty five into ten two fifty अब इसको add करेंगे ठीक है तो इसको add करेंगे तो zero four two six आएगा ठीक है five plus zero five और यह आपका five आजाएगा two three or four four hundred क्या हो गया आपका 56 ठीक है यह इसका answer आजाएगा अब second question देखते हैं देखो second question में आपको इसका rule apply करना पड़ेगा B, bracket को solve करना पड़ेगा सबसे पहले किसको solve करना पड़ेगा bracket और bracket में देखो क्या इसमें बार है बार नहीं है फिर उसके बाद हम small bracket प्यालते हैं ठीक है यह आपका big bracket curly bracket और यह है small bracket तो small bracket में क्या है 10 plus 5 तो यह आपका 15 हो गया फिर minus 3 into 2 आपका 6 हो जाए ठीक है प्लस 10 और यह big bracket अब curly bracket को solve करें 57 divided by आप देखो 15 minus 6 तो आपका कितना आजएगा 15 में से 6 minus करेंगे तो आपके पास आजएगा student 9 ठीक है और plus 10 अब 9 plus 10 कितना बनेगा 90 ठीक है अब 19 का divide देना है 57 में तो आपको पास है student 3 आजएगा ओके तो यह हमारा question number second complete note it तो बच्चों अब हम लेते हैं next question third third में हमें दिया है 50 into 225 divide 5 plus big bracket फिर curly bracket 117 divide 13 into 5 minus 10 into 3 और curly bracket फिर big bracket तो student आपको यह नाम याद रखना है board mask okay student अब board mask के rule के according सबसे पहले bracket को solve करेंगे और bracket में line bracket को line bracket इसमें नहीं है student उसके बाद small bracket को solve करेंगे वो इसमें है तो पहले हम इस bracket को solve करेंगे तो 50 into 225 divided by 5 फिर प्लस और curly bracket 117 divide 13 into 5 minus अब देखो 10 into 3 आपका 30 बन जलगा तो यह आपका small bracket solve हो गया है अब उसके बाद हम curly bracket को solve करेंगे अब curly bracket में भी हम board mask का rule याद रखेंगे तो board mask के rule के according सबसे पहले divide को solve करेंगे तो divide यह है so 50 into 225 divided by 5 प्लस आप देखो गाईज हम curly bracket में 117 में 13 का divide देंगे तो इसका divide देंगे तो 9 times आजया और into में क्या है 5 minus 30 ओके 95 चा 45 so 50 into 225 divided by 5 प्लस 45 minus 30 और यह आपका big bracket अब गाईज 45 में 30 minus कर देंगे तो 50 into 225 divided by 5 और प्लस यहां कितना बच किया 50 अब फिर इसमें board mask का rule apply करेंगे तो board mask के रूल के according सबसे पहले divide आएगा इसमें क्यूंकि bracket तो हट चुका है अब divide करेंगे तो 225 में 5 का divide करेंगे तो देको इसमें 5 से सिधा ही काट देंगे इसको इन 2 और देको 5 से 4 टाइम 55 जा 25 फिर प्लस 50 फिर देको पहले multiply करेंगे गोल मास के रूल के according बाद में addition करेंगे तो इसको हम multiply करेंगे तो यह आजाएगा 2250 ओके और प्लस में 50 फिर देको 50 को 45 के साथ multiply करेंगे तो 2250 अब इसको add करेंगे तो हमें मिल दाएगा 2265 और यह इसका answer हो गया clear अब गाई फोर्थ क्यूशन पे आते हैं आप देखो फोर्थ क्यूशन में बोर्ड मास के रूल के according सबसे पहले हम देखो bracket के इसमें हाई नहीं तो पहले हम divide करेंगे ओके तो 110 into 2 plus 50 में 5 का divide करेंगे कितने time जाएगा 10 time और minus 90 अब आपको कैसे solve करना है divide नहीं है इसमें उसके बाद देखो M, M का मीनिंग multiply अब आपको multiply करना है तो 2 को 110 के साथ multiply करेंगे तो 220 plus 10 minus 90 अब उसके बाद देखो A, addition तो पहले हम addition करेंगे तो पहले इन दोनों को add करेंगे 220 में 10 add करेंगे तो 230 आजाएगा और minus 90 अब तो शिदा है minus करदेंगे 230 में 90 minus करेंगे तो 211 और ये इसका answer होगी understood students not it तो बच्चो अब आते हैं question number 5 पे question number 5 में आपको दिया है 300 divided big bracket 375 minus 4 curly bracket 440 minus small bracket 150 minus 60 minus 50 के उपर बार लगा हुआ है फिर small bracket और फिर curly और close bracket question सबसे पहले आपको ये नाम याद रखना है board mass ठीक है इसके rule के according सबसे पहले हम bracket को solve करेंगे और bracket में भी line bracket को इसमें line bracket आया हुआ है so 300 divided by big bracket 375 minus curly bracket 440 minus small bracket 150 इसको इसको solve करते हैं 60 में से 50 minus करेंगे तो आपका 10 बच जाए ठीक है फिर ये ब्रेकेट फिर big bracket अब इस ब्रेकेट को solve करेंगे 150 में 10 minus कर दो 300 divided by 375 फिर curly bracket 440 minus 140 इसमें से minus किया तो 140 आ गया curly bracket और big bracket अब curly bracket को solve करेंगे तो 440 में minus करेंगे 140 तो आपका 300 रह जाएगा so 300 divided by 375 minus कितना रहे गए यहाँ 300 understood अब इसको solve करते हैं 300 divided by अब 375 में 300 minus करेंगे तो 75 अब 300 में 75 कर डिवाइड देंगे तो 4 टाइम चला जलेगा और यही इसका answer होगे clear अब गाइस next question 6 पर आते हैं यही question है तो इसके rule के according सबसे पहले हम इसको solve करेंगे तो 450 divided by big bracket 70 plus 30 plus 70 किक है minus अब गों 50 में से 30 minus करेंगे तो आपका 20 आजाएगा understood अब small bracket को solve करेंगे 450 divided 70 plus ओके इसको add करूँगा तो 100 आजाएगा फिर बाद में minus 20 curly bracket और फिर big bracket अब curly bracket को solve करेंगे तो 100 minus 20 80 तो 450 divided by 70 plus यहाँ आगे आपके पास 80 अब big bracket को solve करेंगे 450 divided by 70 plus 80 150 ओके अब 450 में 150 का divide देंगे तो आपके पास आजाएगा 3 और यह इसका answer हो दिया प्रेस्ट हमारे question number 5 and 6 complete नो टम तो बच्चों अब आते हैं next question 7 पर 7 में हमें दिया है 150 divided small bracket 14 plus 1 minus 90 into 3 plus 7 into 405 तो सबसे पहले हम board mass लिखेंगे board mass ओके अब board mass के rule के according पहले bracket को solve करेंगे यहाँ line bracket नहीं है small bracket है तो पहले small bracket को solve करेंगे तो 150 divided by 14 plus 1 50 minus 90 into 3 plus 7 into 4 of 5 का मतलब हो गया of का मीनिग यह होता है multiply तो 4 into 5 चीक है 150 divided by 15 minus 90 into 3 plus 7 into 4 into 5 इस्टुडेंट आपका 20 होता है चीक है यह इसको आपने simplify कर लिया अब उसके बाद आपको क्या करना है divide करना इस्ट्रेंग तो 150 में 15 का divide देंगे तो इस्ट्रेंग सिंपल है 10 टाइम चला जाएगा फिर minus 90 into 3 plus 7 into 20 अब divide के बाद हम करेंगे multiply तो 10 minus इसको इसके साथ multiply करेंगे तो 270 और प्लस यह आजाएगा आपका 140 उसके बाद हम addition करेंगे अब एको addition कैसे करना है 140 positive 10 b positive तो आपका आजाएगा 150 positive minus 270 अब आपन माइनस कर देंगे तो हमारे पास सीधा जाएगा minus 120 और यह इसका answer हो गया understood अब गाईज next question 8 पे आते हैं तो सबसे पहले board marks के rule के according हम small bracket पे आते हैं 150 minus 120 plus curly bracket 80 divided 4 minus 2 into 60 में 3 कर divide देंगे तो कितनी time चला जाएगा 20 10 फिर बाद में plus 3 curly bracket और big bracket अब उसके बाद क्या करना है आपको curly bracket को solve करना है तो curly bracket के अंदर आपके पास यह है इसमें भी हम board marks के rule के according चलेंगे curly bracket के अंदर पहले हम divide को solve करेंगे ठीक है divide के हमारे पास 80 80 में 4 का divide देंगे ठीक है कितनी time चला जाएगा 20 time फिर minus 2 into 20 और plus 3 curly bracket और big bracket अब divide के बाद हम करेंगे multiply तो 150 minus 120 plus 20 minus multiply सिरफ यह है तो minus का 40 plus 3 और curly bracket और big bracket अब multiply के बाद अब हम करेंगे addition तो देखो 20 और plus 3 23 150 minus 120 plus यहां कितना बचाएगा इस ट्रेंट आपके पास यहां बच जाएगा minus का 70 ठीक है और यह bracket अब देखो minus का 17 अभी bracket को अठा सकते हैं लेकिन plus into minus आपका minus आएगा तो एक लाइन और लिख लेते हैं 150 minus big bracket 120 plus into minus आपका minus और 17 अब 120 में 17 minus करेंगे तो 150 minus आपका कितना बचेगा यहां यहां आपके पास बच जाएगा 103 किक है अब 103 इसमें से हम क्या करेंगे minus करेंगे तो देखो 100 minus करेंगे तो यहां 50 रहे गया 50 में से आपके पास 3 minus करेंगे तो 47 और वो भी इसमें किसका एगा plus का और यह इसका answer हो गया understood इसे अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज सेनल को like and subscribe जरूर करें थैंक यू for watching